फिर से एक बार कर लेते हैं, क्या है इसको समझते हैं थोड़ा। विद्युत बल रेखा या वही विद्युत क्षेत्र रेखा, विद्युत क्षेत्र में एक ऐसा काल्पनिक वक्र है, वक्र का मतलब टेढ़ा, काल्पनिक यानी झूठा ही होते हैं, ये समझा ही दिया था मैंने, जिसके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु के विद्युत क्षेत्र की दिशा को बताता है। इसका क्या मतलब है? देखो, जो electric field lines होते हैं ना, जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं होती हैं, जैसे मान लो कि मैंने यहाँ पे लिया पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पे लिया नेगेटिव चार्ज, और मुझे पता है कि इस केस में जो electric field lines होता है, जो विद्युत क्षेत्र रेखा होता है, वो कुछ ऐसा होता है, ठीक है। तो विद्युत क्षेत्र रेखा एक ऐसा काल्पनिक वक्र है जिसके किसी बिंदु पर, जिसके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा, tangent, tangent स्पर्श रेखा। अब इस पॉइंट पे ऐसा लाइन खींचो जो इसको सिर्फ छू के निकले। टेंथ क्लास में स्पर्श रेखा पढ़े हैं ना, ये खींची गई स्पर्श रेखा इस बिंदु के विद्युत क्षेत्र की दिशा को बताता है। और विद्युत क्षेत्र की दिशा का ये मतलब हुआ कि अगर आप यहाँ पे कोई टेस्ट चार्ज रखोगे तो उस पर किधर फोर्स लगेगा, आई बात समझ में, नेट फोर्स किधर लगेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे electric field का डायरेक्शन आपको चाहिए तो आप यहाँ पे एक tangent खींचोगे ऐसे, एक स्पर्श रेखा आपको खींचने हैं, एक tangent लेना है कुछ ऐसे, कुछ इस तरीके से। बस आपको ऐसा खींचना है जो उसको छू के निकल जाए। पॉजिटिव इधर है, निगेटिव इधर है, हमेशा ध्यान रखना electric field का डायरेक्शन किधर से, पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ, समझ आया, ठीक है। तो ये चीज़ होता है कि विद्युत क्षेत्र रेखा, electric field line क्या है। तो आप ऐसे भी कह सकते हो कि विद्युत क्षेत्र रेखा विद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रिक फील्ड में एक ऐसा काल्पनिक वक्र होता है जिसके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु के विद्युत क्षेत्र की दिशा को बताता है, ठीक है। ऐसे भी आप बोल सकते हो। अब अगर ध्यान से सोचो, हम लोगों ने जो जो पढ़े हैं कि जैसे हमारे पास एक पॉजिटिव चार्ज है, मान लो ऐसा कुछ इस तरीके से, एक मान लीजिए हमारे पास एक पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, पॉजिटिवली चार्ज बॉडी है, तो इसके कारण जो है सो कि जो हम लोग electric field lines बनाते हैं वो कैसा बनाते हैं, याद है आपको? एक क्लास में हम लोग कैसा बना रहे थे, ऐसे बना रहे थे, हाँ नहीं बना रहे थे ऐसे, हाँ या ना?
देखो ये चीज़ें ना आपको समझ में आनी चाहिए, ये थोड़ा सा आपको बस इमेजिन करना है। इधर कुछ ऐसे कर देता हूँ ऐसे। अब इसको क्या बोलेंगे इस केस में, थोड़ा सा एक वाक्य है, इसको ध्यान रखिएगा। अगर इसके चारों तरफ हम लोग एक स्फीयर इमेजिन करें, ऐसा इस टाइप का एक फुटबॉल इमेजिन करो ऐसे, ठीक है, और आप मान लो कि इसके सेंटर पे, जहां इसका सेंटर होगा केंद्र, वहां पे पॉजिटिव चार्ज है, तो ELECTRIC FIELD LINES कैसे दिखेंगे थोड़ा सा इमेजिन करेंगे हम लोग। जैसे इसके सेंटर में मान लो हमने एक रख दिया बल्ब, छोटा सा बल्ब, और उसको जला दिया, तो वहां से जो प्रकाश किरणें निकल रही होंगी, लाइट रेज, प्रकाश किरण, वो सारी की सारी किरणें एक्चुअल में ELECTRIC FIELD LINES हैं, विद्युत क्षेत्र रेखा है। दिमाग में आ रहा है ऐसा कुछ? आया ना? आ रहा है? ठीक है, आपको बस ये नहीं सोचना यहाँ पे कि सर आ, ये जो है ना ये चार्ज है और बोर्ड पे आप दिखा रहे हो कि ये ELECTRIC FIELD LINES है, ये ELECTRIC FIELD लाइन है, ये है, ये है, ऐसे जा रहा है, ऊपर जा रहा है, इधर जा रहा है, ये ठीक है, ऐसे नहीं जाएगा क्या? ये चार्ज है ना भाई, तो ELECTRIC FIELD LINES इधर भी तो होगा, अरे हाँ ना बोलो, बोर्ड के बाहर भी तो होगा, अंदर भी तो होगा, चारों तरफ सोचना है, ठीक है। ये नहीं कॉपी पे बोर्ड बोर्ड पे हमने बना लिया और बना दिया तो जैसे कि बस उसी पे जो दिखाया जा रहा है वैसा, नहीं नहीं नहीं, इसके चारों तरफ आप करो क्या, एक स्फीयर इमेजिन करो, एक आ, तरह का एक गोला इमेजिन करो इस टाइप का कुछ, और ऐसा आपको समझना है कि ये जो है इसके सेंटर पे ये चार्ज रखा गया है, तो ध्यान से आप देखोगे ना तो ये पाओगे कि जो इसका रेडियस होगा, क्या होगा इस गोले का, मैं इसको और बड़ा बना सकता हूँ, छोटा बना सकता हूँ, उसमें इस गोले से कुछ लेना देना आपको नहीं है, बस समझने के लिए मैंने बनाया कि जो इसका रेडियस होगा कहीं ना कहीं उस रेडियस के डायरेक्शन में ही ये सब ELECTRIC FIELD LINES हैं। हाँ या ना? बात आपको समझ में आ रही बात? अब ये बाहर की तरफ है, तो इसके लिए हम एक छोटा सा शब्द इस्तेमाल करते हैं, छोटी सी बात कहते हैं त्रिज्यतः, मतलब त्रिज्या के अनुदिश, त्रिज्या की दिशा में, त्रिज्यतः, और बाहर की तरफ है तो बोलते हैं त्रिज्यतः बाहर की ओर। क्या बोलते हैं? रेडियली आउटवर्ड। क्या बोलते हैं? रेडियली आउटवर्ड। आई बात समझ में? तो एक बिंदुवत धनावेश के कारण, क्या बोला मैंने, एक बिंदुवत धनावेश के कारण विद्युत क्षेत्र रेखा, विद्युत क्षेत्र रेखा त्रिज्यतः बाहर की ओर होती है। ये बात मैं आपको समझाने की कोशिश अब फिर से आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों डेफिनेशन पढ़ते हैं एक बार फिर से। ये कह रहा है कि विद्युत बल रेखा यानी विद्युत क्षेत्र रेखा विद्युत क्षेत्र में, अच्छा electric field line से इलेक्ट्रिक फील्ड में ही बनाएंगे, ध्यान रखना, इलेक्ट्रिक फील्ड होगा ही नहीं तो लाइंस क्यों बनाएंगे, है कि नहीं, ठीक है। तो विद्युत बल रेखा विद्युत क्षेत्र में एक ऐसा काल्पनिक वक्र होता है, है जिसके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु के विद्युत क्षेत्र की दिशा को बताता है। चलो यही बात आप यहाँ अप्लाई करके सोचो, ये मैंने एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस खींचा, आप क्या करो इस लाइंस पर कहीं पॉइंट ले लो, कोई भी एक पॉइंट इमेजिन कर लो, ठीक है। चलो कोई भी लाइन ले लो, कोई भी, जैसे मैंने ये ले लिया, इसके ऊपर मैंने एक पॉइंट दिखा दिया ये वाला, इस पॉइंट पे एक tangent खींचो, स्पर्श रेखा। आप समझदार हो, जल्दी से समझ जाओगे आप, इसलिए कि देखो अगर इस पॉइंट पे आप tangent खींचोगे ना तो वो उसी पे आएगा क्या, आना बोलो। अगर मैं बोलूँ कि इस पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन, ये तो खुद ही स्ट्रेट लाइन है, आप इसके केस में tangent खींचोगे तो वो तो डायरेक्शन उसी में जाएगा। तो क्या बोला जा रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन को बताएगा। तो ये चीज जो है सो कि इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ऐसा होगा। अब मैं आपसे पूछूं कि यहाँ पे बताओ इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, इस पे भी tangent खींचोगे उधर ही जाएगा, हाँ या ना, ये बात आपको समझ आ रही, ठीक है। अच्छा अब सोचो जो नीचे वाला परिभाषा था, सेकंड वाला जो हमने कल भी रिवीजन किया था, पढ़ा था कि परीक्षण आवेश विद्युत क्षेत्र में चलने के लिए स्वतंत्र हो तो जिस रास्ते पे चल के जाता है वो विद्युत क्षेत्र रेखा होता है। तो अगर यहाँ पे अगर आप चार्ज को छोड़ दो तो ऐसे ही नहीं जाएगा क्या, आया ना, तो वहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दो, तो दोनों ठीक है, दोनों सही है, दोनों तरीके से आप बना सकते हो। लेकिन हाँ ये ध्यान रखना है कि अगर एक बिंदुवत पॉजिटिव चार्ज, एक पॉइंट चार्ज हम लोग का पॉजिटिवली है, एक बिंदुवत धनावेश है, तो इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होती है, विद्युत क्षेत्र रेखा जो होती है, वो त्रिज्यतः बाहर की तरफ होती है, रेडियली आउटवर्ड होती है। समझ आ रहा है आपको? चलो यही बात आपको जो है सो कि फिर से दोहराने हैं, लेकिन निगेटिव चार्ज के लिए। तो अगर आप मानो, मान लो यहाँ पे अगर मेरे पास माइनस चार्ज है तो उसके बताओ क्या हो जाएगा, ये ऐसा हो जाएगा क्या, आया ना? ये इसको क्या बोलेंगे बताओगे जरा? हाँ वेरी गुड, बोलिए बोलिए, त्रिज्यता अंदर की तरफ, क्या बोलेंगे, रेडियली इनवर्ड। आया समझ में, कोई दिक्कत? अगर आप लोग फिर से इस बोर्ड पे प्लेन के चक्कर में तो नहीं पड़ गए ना? स्फेरिकल सोचना है, फुटबॉल के जैसा सोचना है, ठीक है। हाँ बिल्कुल, ये सर्कल मत सोच लेना कि मैंने ये सर्कल बना दिया सर, ये सर्कल नहीं है, ठीक है। हाँ हाँ हाँ, इसमें इसमें फर्क है, देखो देखो एक सर्कल बना भी देता हूँ, ये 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 बस एक रिंग टाइप का ब्रीथ है ये, मैं इसकी बात नहीं कर रहा, मैं उसकी बात कर रहा हूँ जो ग्लोब रखा भी दिखाया था मैंने, ठीक है।
चलिए, तो यहाँ पे जो है सो कि हम लोग क्या कर लेते हैं, यहाँ भी एक स्फीयर बना लेते हैं वैसे समझने के लिए हम लोग यहाँ पे, ताकि ये रेडियस के फॉर्म में सारे के सारे लाइंस दिखने शुरू हो जाए हम लोगों को। ये माइनस चार्ज है बेसिकली, कौन सा चार्ज है, इधर अंदर निगेटिव चार्ज है, माइनस चार्ज है यहाँ पे, निगेटिव चार्ज है लिख देता हूँ माइनस, और यहाँ पे कौन सा था, पॉजिटिव। तो पॉजिटिव के कारण electric field lines radially क्या होता है, आउटवर्ड, यहाँ पे रेडियली इनवर्ड, त्रिज्यतः अंदर त्रिज्यतः बाहर। इसके लिए स्टेटमेंट आप खुद से लिख लोगे, क्या लिखोगे बताओ? एक बिंदुवत ऋणावेश के कारण विद्युत क्षेत्र रेखा त्रिज्यतः अंदर की ओर होती है, हो जाएगा, बढ़िया। अब फिर से चाहो तो इसे ही परिभाषा सोचो कि विद्युत क्षेत्र रेखा जो हमने बनाया, परिभाषा सोचते हैं, विद्युत क्षेत्र रेखा विद्युत क्षेत्र में एक ऐसी काल्पनिक वक्र होती है जिसके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा। अब इसमें कोई पॉइंट ले लो, उस पर tangent खींचो और देखो कि वो tangent electric field का डायरेक्शन बता रहा है कि नहीं बता रहा है, बताएगा, करके देखो आप, है या ना। अच्छा, इसमें आप परीक्षण में छोड़ के देखो, वो जैसे मैंने बनाया वैसे आएगा कि नहीं आएगा, ये बात समझ आ रही बात, ठीक है। तो जो भी लाइंस बनाओ बनाओगे आप, उन दोनों लाइंस को आप electric field के लाइंस के जो डेफिनेशन लिखे गए हैं, आप उन दोनों को जो है सो कि बार बार पढ़ के, बार बार अप्लाई करके सोच सकते हो कि जो है सो कि वो गलत है या सही है। तीसरा क्या हो जाएगा आपका कि अब अगर मान लो कि मेरे पास अगर एक पॉजिटिव चार्ज है और एक नेगेटिव चार्ज है, ठीक है, एक पॉजिटिव चार्ज है और एक नेगेटिव चार्ज है, तो इन दोनों के कारण अगर ये आजू बाजू में हो जाए तो इनके कारण electric field lines विद्युत क्षेत्र रेखा कैसे होते हैं, ठीक है। तो वो जो है सो कि कल जो मैंने बताया था आपको कि परीक्षण में छोड़ दो इनके बीच, तो अगर मैं बोलूँ कि इसके बीच में कहीं छोड़ूंगा तब तो ये ऐसे जाएगा, हाँ या ना, क्योंकि परीक्षण आवेश कैसा होता है, प्लस में, ये प्लस प्लस को धक्का देगा और माइनस वाला उसको खींचेगा, आराम से चले जाएंगे। लेकिन आप इधर कहीं रखोगे तो आप ऐसे नहीं बोल सकते यहाँ पे ऐसे होगा, आई बात समझ में, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा वो कर्व हो जाएगा। क्यों कर्व होगा, तो आपको करना क्या पड़ेगा, परीक्षण आवेश यहाँ पे रखो, ये अलग अलग पॉइंट पे बारी बारी से इन सब पे क्या करो, परीक्षण आवेश रख लो। हम लोग लाइन्स ऐसे बस बना दे रहे हैं, उससे मतलब नहीं है, आपको सोचना है थोड़ा सा कि ऐसे आ क्यों रहे हैं, ठीक है। क्योंकि इन सारे पॉइंट्स में जब आप परीक्षण आवेश क्यू नॉट बारी बारी से रखोगे, रख के चेक करिए, तो जब ये प्लस के करीब होगा तो ये फोर्स ज्यादा लगाएगा और माइनस वाला उस टाइम पे अपनी तरफ खींच रहा होगा, तो जो इन दोनों का रिजल्ट होगा वो कुछ इधर आएगा, इसका तीर ज्यादा बड़ा होना चाहिए था, है ना बोलो, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली इस पे लगने वाला जो फोर्स है उसका डायरेक्शन ऐसे कुछ निकल के आएगा। वो जैसे जैसे चार्जेस को आप इधर शिफ्ट करते जाओगे वैसे वैसे फोर्स का डायरेक्शन किसके तरफ शिफ्ट करता जाएगा, वो माइनस वाले की तरफ शिफ्ट करता जाएगा। जब चार्ज इसके बहुत ही करीब होगा तो इसका फोर्स ऑलमोस्ट क्या हो जाएगा, जीरो। और ध्यान से सोचोगे ना, ध्यान से सोचोगे कि जब परीक्षण आवेश इसके पास आएगा तो ध्यान से देखो यहाँ जो लाइन जो इन करेगा वो रेडियली इनवर्ड इन करेगा।
सोचो सोचो, ऑलमोस्ट लगेगा कि वो रेडियस की तरफ आ रहा है। यहाँ से जब निकलेगा ना तो ऑलमोस्ट लगेगा क्या हो रहा है, रेडियली आउटवर्ड हो रहा है, है ना। ये तो बात अलग है कि यहाँ से निकालते हैं, बेंड करना शुरू इसलिए कर दिया लाइंस को क्योंकि यहाँ बगल में कौन बैठा हुआ है, माइनस, अपना प्रभाव डालना शुरू कर दिया। अदरवाइज अगर ये माइनस पड़ोस में नहीं होता तो यहाँ से जो लाइंस निकल रहे थे वो सीधे चले जाते, जो पिछले वाले पन्ने पे था। नहीं आ रहा समझ में, आ रहा है? तो ये चीज थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो ऐसे ही बस नहीं किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों का ये तीसरा हम लोग ऐसे बना लेंगे कि अगर मेरे पास एक पॉजिटिव चार्ज है, एक निगेटिव चार्ज है, तो इसके कारण ऐसे होगा लाइंस। आप सोचो इधर कैसा होना चाहिए था, ये ऐसे लेके जाऊं, सोचो ये ऐसे बना दूं, दिमाग लगाओ, ये सही होगा। क्यों? अगर यहां परीक्षा ना ऐसा आप रखोगे तो प्लस वाला इधर धक्का देगा और माइनस वाला खींचेगा, तो दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट होगा कि नहीं होगा? तो नेट फोर्स या तो इधर होगा नहीं तो इधर होगा। अब ये किसके करीब है, प्लस वाले के करीब। दोनों का वैल्यू सेम मान लेना, प्लस माइनस का वैल्यू सेम होगा, यहाँ सेम इमेजिन किया जा रहा है। ऐसा नहीं है कि जैसे मान लो अब यहाँ प्लस वाला मान लो कि दो कुलम हो, आई बीस कुलम हो, तो भले दूर है लेकिन चार्ज ज़्यादा है तो पकड़ के खींच लेगा, है ना। तो चार्जेज बराबर है, जितना चार्ज यहाँ है उतना ही चार्ज यहाँ है, ठीक है। तो ऐसे सोचो कि अब चार्ज दोनों जगह बराबर है, लेकिन इससे वो दूर है, इससे वो करीब है, तो इसका फोर्स क्या लगेगा, धक्का वाला ज़्यादा, खींचने वाला क्या होगा, कम। और लाइन के अलोंग लगता है ऐसे, कूलम फोर्स लाइन के अलोंग लगता है ऐसे। तो नेट फोर्स का डायरेक्शन किधर होगा, इधर होगा। तो ये जो एग्जैक्टली जो इसके बीच में होगा ना, इसको गलती से मोड़ मत देना ऐसे कि ये भी जाके मुड़ जाएगा, नहीं नहीं ये नहीं मुड़ेगा, समझ में आ रही बात। तो इसके जो होंगे ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन यहाँ पे जो होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस विद्युत क्षेत्र रेखा, ये ऐसे जाएगा। सोचो यहाँ पे क्या होगा, इस पे सोचो ऐसे होगा, गलत है, ऐसे होगा। यहां परीक्षा ऐसे रखोगे तो अपनी तरफ खींचेगा और प्लस वाला उसी लाइन पे क्या होगा, धक्का देगा। लेकिन इस बार किसके करीब है, माइनस के करीब है परीक्षा आवेश, इसका इफेक्ट क्या होगा, ज्यादा होगा। नहीं आ रहा समझ में? तो ये आराम से आ जाएगा, ठीक है। हाँ, लेकिन ये आमने सामने है तब ऐसा हो रहा है, लेकिन अगर इससे थोड़ा सा ऊपर या थोड़ा सा नीचे रखा आपने तो फिर वो कर्व होने लगेगा। क्या होने लगेगा, कर्व होने लगेगा। इसीलिए हम लोग बस ऐसे मोड़ के दिखाते हैं। बात आपको समझ आ रही है? अच्छा, अभी हम लोग आगे सीखेंगे ये दो लाइंस जो होते हैं ना, कभी एक दूसरे को काटते नहीं है, कभी एक दूसरे पे इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। लाइन जब भी ड्रॉ करोगे अभी से ही याद रखना, ठीक है। क्यों नहीं काटते अभी आगे डिस्कस कर लेते हैं। जैसे एक लाइन हमने बनाया ऐसे और दूसरा ऐसे, ये हमने काट दिया यहाँ पे, दोनों को एक दूसरे से इंटरसेक्ट कर दिया, ये गलत हो गया, ऐसे नहीं करना है, इसके रूल्स हैं, ठीक ना, समझ आया। अगर ये प्लस और ये माइनस, तो दो प्लस माइनस अगर सेम चार्ज के रहेंगे या जैसे ये इस तरह से रहेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कुछ ऐसे बनाएंगे हम लोग, ऐसे देखने को मिलता है। आगे अगर बात करूं कि मेरे पास एक पॉजिटिव चार्ज है और एक पॉजिटिव चार्ज है, जो कल हम लास्ट लास्ट तक डिस्कस भी कर रहे थे, तो कैसा होगा बताओ। यहाँ बताओ, इधर इधर बताओ, इधर इधर, बाहर की तरफ या अंदर की तरफ। ये तो ये धक्का देगा, ये भी धक्का देगा, भले ही थोड़ा सा दे लेकिन ज़्यादा दे, जो भी दे, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इधर बाहर होगा। यहाँ बताओगे ऐसे बाहर होगा नहीं होगा ना भाई। इधर बताओ, बीच में परीक्षण में ऐसा रख दोगे, इधर धक्का दे रहा है ये, इधर धक्का दे रहा है ये, दोनों मिलके जीरो, ये कहीं नहीं जा सकता। हाँ ना बोलो, सही है ना? ठीक है। अब इधर बताओ, अगर मैंने परीक्षण में ऐसे यहाँ रख दिया, ध्यान से देखना ये लाइंस क्यों मुड़ा जाता है ऐसे, देखो ये धक्का देगा ऐसे और ये धक्का देगा ऐसे, इनका रिजल्ट देखो ऐसे आएगा। समझ आ रही बात? ये जैसे ऐसे ये चार्जेस को रखोगे ना वो ऐसे बेंड करेंगे, समझ आ रही बात? ठीक है। अगर इधर रख दोगे तो ऐसे बेंड करोगा, क्योंकि ये फोर्स ज़्यादा लगाएगा, ये ये चाहेगा कि हम इसको सीधे भेज दें, क्योंकि अगर ये नहीं होता तो इसका electric field lines radially outward होता है। तो अगर यहाँ चार्ज रख दोगे तो ये तो कहेगा भाई तुम सीधे जाओ, लेकिन ये कह रहा है नहीं नहीं नहीं, हम हैं बगल में, टेंशन मत लो, थोड़ा सा डायरेक्शन तो बेंड करेंगे हम। ये समझ में आ रही बात? नहीं आ रहा। वैसे ही अगर ये अकेला होता तो यहाँ पे चार्ज हमने रखा और ये नहीं होता तो इसको ऐसे भेज देता, लेकिन ये कह रहा है नहीं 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 नहीं, ऐसे कैसे, भी तो है, हम तुम्हारे लिए तो तुम हमारे लिए, समझ आ रही बात? हाँ तो वही वाला हाल। इधर देखो तो क्या बनाओगे आप, इधर हम लोग लाइंस क्या कर देते हैं, यहाँ से ऐसे बना देते हैं, कुछ ऐसे, ये कुछ ऐसे। और अगर चाहो यहाँ पे लिख लेना ताकि ध्यान रहे कि बीच वाले स्पेस में इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, जीरो, इसलिए हम लोग यहाँ पे लाइंस नहीं दिखाते। हम्म और अगर आप ठीक ठाक समझ गए हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपको इस बात में तकलीफ होनी चाहिए कि अगर यहाँ पे माइनस हो और यहाँ पे माइनस हो तो लाइंस कैसे बनाएंगे, बता सकते हैं कैसा बनना चाहिए? ऐसे बनेगा, हाँ फिर इसमें उसमें फर्क ही क्या होगा, ऐसा ही बनेगा तो। अच्छा डायरेक्शन बदलेगा, बिल्कुल, शुक्रिया शुक्रिया। ये जो है ना बनेगा ऐसे ही, बस ये जो डायरेक्शन बाहर की तरफ जा रहा है ना वो अंदर की तरफ आ जाएगा, हाँ या ना, समझ आ रही बात? तो ये आप लोगों के लिए होमवर्क रहा, ठीक है। कोई दिक्कत? तो electric field lines के जो डेफिनेशन है ये सारे समझ में आ गए।
बोलिए हाँ या ना। चलिए अब जो भी आपने लाइंस बनाए हैं इन सब की जो प्रॉपर्टीज होती है, सबके जो गुण होते हैं, उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। विद्युत क्षेत्र रेखा के गुण, properties of electric field lines, यह धनावेश से प्रारंभ होकर ऋणावेश पर समाप्त होती हैं। पॉजिटिव के कारण देखा ही आपने, पॉजिटिव से शुरू होता है और वो स्पेस में चला जाता है। निगेटिव पे अगर है तो स्पेस से आ रहा है और निगेटिव पे खत्म हो जाता है। हाँ या ना? अरे बोलो, ऐसा नहीं होता, ध्यान से सुनो, सुन रहे हैं आप लोग? हाँ, ऐसा नहीं हो रहा ना कि माइनस चार्ज है, electric field lines इधर से आ रहा है, ऐसे आया आया पार कर गया, जा रहा है, इसको ब्रेक ही नहीं लग रहा है इसके अंदर, ब्रेक ही फेल है इसका, ऐसा नहीं है, ठीक है। ऐसे अगर आ रहा है तो निगेटिव पे खत्म, ठीक है। तो बेसिकली मैं तो ये कहता हूं कि जो इसका स्पेस है, जो इसका अंतरिक्ष है, अंतरिक्ष एज अ पॉजिटिव वर्क कर रहा है। ये स्टेटमेंट पढ़ो, यह धनावेश से प्रारंभ होकर ऋणावेश पर समाप्त हो जाता है। ये प्रारंभ हो कहां से रहा है बेसिकली? धनावेश है कहाँ? यहाँ तो सिंगल पॉइंट चार्ज मैंने लिया माइनस, ये लाइंस कहाँ से आ रहे हैं? स्पेस में से आ रहे हैं। नहीं आ रहा समझ में? मेरे पास एक माइनस चार्ज है तो आप क्या कहोगे, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ज्यादा होगा, यहाँ कम होगा, यहाँ कम होगा, यही ना कहोगे। तो इंटेंसिटी इन्फिनिटी पे जाओगे तो आप जीरो कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अरे हाँ ना बोलो। लेकिन वहां से जहां से भी लेके आओगे, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से लेके आओगे, तो ऐसे इमेजिन कर सकते हो कि स्पेस इस निगेटिव चार्ज के लिए पॉजिटिव चार्ज की तरह वर्क कर रहा है। ये बात समझ आ रही है? तो खैर, तो यहाँ पे ऐसे होगा। अच्छा, अगर प्लस चार्ज है ये, ठीक है, तो प्लस से बाहर निकल रहा है ऐसे, हाँ या ना? अब इस लाइन को समझाने के लिए मैं ये वाला बहुत आसान तरीके से यूज कर सकता था। ये प्लस रहा, माइनस रहा, प्लस से शुरू होता है, माइनस पे खत्म होता है, खत्म, यही तो था अभी। अरे बोलो हाँ या ना? लेकिन कोई बात नहीं, ये सब भी आपको सोचने चाहिए कि अगर सिम, सिंपल प्लस है और यहाँ पे आपको जो है सो कि अगर पूछा जाए कि बताओ प्लस से शुरू होता है माइनस पे खत्म होता है, इसका क्या मतलब है, इसके अंदर सिंगल पॉजिटिव चार्ज है तो, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये प्लस से शुरू हो रहा है और ये कहाँ तक जा रहा है, स्पेस में, तो स्पेस एज ए इसके लिए निगेटिव वर्क कर रहा है। समझ आ रही बात? ये ध्यान रखिए। तो आगे बढ़ते हैं। तो ये धनावेश से विद्युत क्षेत्र रेखा के गुण गुण चल रहे हैं। विद्युत क्षेत्र रेखा जो होते हैं क्या होते हैं, ये धनावेश से प्रारंभ होकर कहाँ खत्म होते हैं, ऋणावेश पर समाप्त होते हैं। ये बात इसलिए लिखा गया है क्योंकि हम लोग जब आगे मैग्नेट में पढ़ेंगे ना, यहाँ जिक्र नहीं है इस बात का, इसलिए ये हो रहा है कि ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है। तो मैग्नेट में क्या होता है ना कि नॉर्थ से ये शुरू होता है, साउथ पे जाता है, लेकिन फिर मैग्नेट में साउथ से नॉर्थ भी आ जाता है। चार्ज के साथ ऐसा नहीं होता कि ये रहा प्लस, ये रहा माइनस, प्लस से गया माइनस पे, माइनस से फिर आ जाए प्लस पे, ऐसा नहीं होता। ये वाला चीज नहीं होता। ये तो सही है, प्लस से माइनस आता है, प्लस से माइनस आता है, प्लस से माइनस आता है, माइनस से प्लस फिर नहीं जाता। चार्ज के साथ ऐसा नहीं होता। मैग्नेट में ऐसा होता है। मैग्नेट में क्या जो यहाँ नहीं होता है। अच्छा नहीं नहीं, वहाँ चुंबकीय क्षेत्र रेखा पढ़ेंगे, यहाँ विद्युत क्षेत्र रेखा पढ़ रहे हो, और वहाँ ऐसे बोलेंगे कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो होती हैं, ठीक है, वो नॉर्थ पोल से शुरू होती हैं, साउथ पे जाती हैं, और फिर साउथ से कहाँ जाती हैं, नॉर्थ। तो वो क्लोज हो जाती हैं, बंद हो जाती हैं, लूप बना लेती हैं, एक साइकिल बना लेती हैं, ये बंद नहीं बनाते। आई बात समझ में? ठीक है। लेकिन ये बात भी सुन लो, सुन लो, बड़ी बात सुनो ना, अधूरा क्यों, ट्वेल्थ में ही पढ़ना है तो सुन ही लेना चाहिए। ये बात भी कुछ हद तक ठीक है, लेकिन आगे हम लोग एक खास सिचुएशन ऐसा पढ़ेंगे जहाँ पे विद्युत क्षेत्र रेखाएं भी हमें बंद मिलेंगी, क्लोज मिलेंगी। ठीक है। अगर ये दो सेपरेटेड चार्ज हैं, एक प्लस है और एक माइनस है, या सिर्फ प्लस है या सिर्फ माइनस है, या सिर्फ दोनों प्लस है या सिर्फ दोनों माइनस है, ऐसा अगर पॉइंट चार्ज, मतलब हम लोग क्या बोल रहे हैं एक तरह से देखो तो मैं ये कहना चाहता हूँ, ये जो अलग अलग पॉइंट पे जो चार्जेर रखे गए हैं, इसके कारण जब हम electric field lines की बात करते हैं तो ये बात तो सही है, ये सेकेंड वाला ये खुला वक्र होता है, जबकि चुंबकीय क्षेत्र रेखा बंद वक्र होता है। सिंपल, यही चीज़ पे डिस्कशन अभी चल रहा है। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के साथ क्या होता है कि वो हमेशा क्लोज होते हैं, हमेशा क्लोज होते हैं, वो कभी ओपन होते ही नहीं है। लेकिन इसमें क्या होता है, electric field lines के साथ क्या होता है कि अभी जो भी केसेस आप पढ़ोगे इस चैप्टर के अंदर फिलहाल, वहां पे हमेशा आपको electric field lines open मिलेंगे, खुला मिलेंगे। लेकिन जब हम लोग करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ लेंगे और मैग्नेटिज्म के अंदर इन करेंगे, प्रवेश करेंगे, और इन दोनों का जो है सो कि मिला जुला जब रूप पढ़ेंगे कि इलेक्ट्रिक करंट जो है जब मैग्नेटिक फील्ड के चेंज होने से इंड्यूस होगा या जैसे कि करंट के वजह से मैग्नेटिज्म आएगा, तो वहां पे आप देखोगे तो आपको एक चीज़ समझ में आएगा कि अरे जो electric field lines होते हैं, विद्युत क्षेत्र रेखा, जो सर कभी कहा करते थे कि भाई ये प्लस है, ये माइनस है, और ये प्लस से शुरू हुआ माइनस पे खत्म हो गया, लेकिन माइनस से प्लस पे नहीं आया, अगर आता तो ये बंद हो जाता, क्लोज हो जाता। तो ये विद्युत क्षेत्र रेखा कभी बंद नहीं होता है, क्लोज लूप नहीं बनाता ये। लेकिन वहां पे आपको मिलेगा कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं भी बंद लूप बनाती हैं। ये बात अभी दिमाग में रखना है, लेकिन साइड में रखना है, फिलहाल नहीं मिलेगा, ठीक है। मैग्नेटिज्म आएगा तो मिलेगा, आपके क्लास में है, पढ़ना है, ठीक है, बस आपकी जानकारी के लिए बता दिया, ठीक है। चलो तीसरे तीसरे पॉइंट पे आते हैं। विद्युत क्षेत्र रेखा किसी धात्विक वस्तु के सतह से लंबवत होता है। ये देखो, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है और मतलब बहुत खूबसूरत है। कोशिश करना जैसे कि बहुत अच्छे से आपको समझ में आए, अगर नहीं आया तो मेरे को बोलना। अगर कोई मेटल है आपके पास, जैसे मान लो कि ये जो बोर्ड है एज ए मेटालिक है, सामने जो है उसकी ग्लास लगा हुआ है। अब मैं आपसे बोलूँ ना कि इस बोर्ड पे ही मैं प्लस प्लस दिखा देता हूँ, इस बोर्ड वाला जो प्लेन है ना, इसके सतह को ही मान लो और इसी में मैं बहुत सारे चार्जेस डाल देता हूँ, ये प्लस प्लस, ये पूरा बोर्ड जो है प्लस से धनावेश से आवेशित है, पॉजिटिवली चार्ज है। और आपसे किसी ने पूछ लिया कि बताओ इस बोर्ड पर जो ये पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है, इसके कारण आप electric field lines, विद्युत क्षेत्र रेखा बनाओगे तो कैसे बनाओ?
तो याद रखना, सतह से लंबवत, सरफेस से परपेंडिकुलर। आई बात समझ में? अगर ये मेटालिक है तो क्या है, तो मेटालिक है तो मेटल का है तो क्यों समझाता हूं। अगर ये मेटल का है ना, तो एक्चुअल में इसके जो इलेक्ट्रिक फील्ड होने चाहिए, इसके क्या बोलते हैं, अगर सरफेस के परपेंडिकुलर इलेक्ट्रिक फील्ड अगर नहीं है, मान लो कि मैं कह रहा हूं ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड 90 डिग्री पे होगा सतह से, सतह यही है ना भाई, आप समझ पा रहे हो, परपेंडिकुलर ऐसे मैं बात कर रहा हूँ। अगर बोर्ड का ये सरफेस है, ये सतह है, तो मैं कह रहा हूँ इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ऐसा होगा हर जगह, ठीक। थोड़ा सा सोचते हैं कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन, विद्युत क्षेत्र की दिशा परपेंडिकुलर ना होकर के थोड़ा सा टिल्ट होता कुछ एंगल पे, थर्टी पे होता, सिक्सटी सेवेंटी पे होता, किसी भी एंगल पे होता, तो क्या होता, ये थोड़ा सोचते हैं हम लोग, ठीक। तो इमेजिन करो, थोड़ा सा इमेजिन करना है कि यहाँ पे जैसे कि मैं क्या करता हूँ, इस बोर्ड पे ना एक एक्सिस ड्रॉ कर देता हूँ। जैसे ये एक एक्सिस मैं ड्रॉ कर देता हूँ, ये एक्स अक्ष है, एक्स एक्सिस है, ठीक है। और बोर्ड से बाहर की तरफ मैं एक एक्सिस ड्रॉ करता हूँ, ये ध्यान रखना, ये बोर्ड पे नहीं है, ये बोर्ड से ऐसे बाहर है। आई होप आप देख पा रहे होंगे, मेरे को तो दिख रहा है, आपको दिख रहा है? जबकि पास से देखने में ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, दूर से दिखता है बहुत अच्छे से ही है। दिख रहा है आपको? ये लाइन बोर्ड पे नहीं है, बोर्ड से ऐसे बाहर है, ठीक है। अब मैं क्या कह रहा हूं कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है, विद्युत क्षेत्र रेखा, मैं कह रहा हूं कि इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डायरेक्शन होगा वो बोर्ड से क्या होगा, ऐसे परपेंडिकुलर होगा। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि परपेंडिकुलर नहीं है, ये इस यहाँ पे एक एक्सिस मान लो, ये वाला एक्सिस जो है इसे बाहर है, और इसको मान लो थोड़ा सा ये ऐसे है, किसी एंगल पे है। आप ये बात समझ पा रहे हो? एक एक्सिस है यहाँ पे, समझ पा रहे हो? जैसे ये एक्सिस हो गया तो बाहर की तरफ, एक एक्सिस, ये वाला जो है ना, ये लाइन ऐसे ऐसे है, और इसके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन मैं ऐसे नहीं मान के ऐसे जबरदस्ती मान ले रहा हूँ कि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन थोड़ा सा ऐसे है, तिरछा, इधर मान सकते हो, उधर मान सकते हो, कैसे भी ले लो। तो सोच के देखो, इस इलेक्ट्रिक फील्ड का जो इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा है, इसके दो घटक तोड़ सकते हो क्या? रेहाना बोलो, मैं ये कहना चाहता हूँ, ये इसके बीच में, इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड ये रहा, इसके दो घटक तोड़ सकते हो क्या? अगर मान लो मैं बोल दूं ये थीटा है, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड ई जो होगा, ई का ई कॉस थीटा इधर और ई का ई साइन थीटा इधर होगा, ई का ई कॉस थीटा इधर, ई का ई साइन थीटा इधर। कितने लोगों को समझ में आ रही है बात? हाँ तो उठाना जरा, सही है, ठीक। अब ध्यान सुनना, ई का ई कॉस थीटा इधर, ई का ई साइन थीटा चलेगा। अब देखो, ई का ई कॉस थीटा जो इधर हिस्सा आया ना, ये ध्यान से देखो, इस बोर्ड वाले प्लेन में है। ये जो ई कॉस थीटा electric field का वो हिस्सा जो ई कॉस थीटा आ रहा है, ये प्लेन में है। हाँ या ना? बात आपको समझ आ रही है? और याद रखना, अगर electric field इस प्लेन में गया, electric field अगर इस प्लेन में गया तो electric field क्या करता है? चार्जेस पे फोर्स लगाता है। क्या करता है? चार्जेस पे फोर्स लगाता है। और चार्जेस पे अगर फोर्स लगाता है, जैसे एक सिंपल सा, चलो कोई नहीं, एक काम करो, ये सब दिक्कत क्या है ना, अभी करंट हम नहीं पढ़े अभी, एक ही साथ तो सब पढ़ नहीं सकते, लेकिन आ, फिर भी अगर ये सब बात आ रहा है तो कोई नहीं, थोड़ा टाइम दे दो, मैं समझा देता हूँ। जैसे मान लो इधर मैंने क्या कर दिया, plus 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 ऐसे, ये रहा minus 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 minus, electric field plus से माइनस होता है। मुझे जल्दी से बताओ, एक पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है, ये भाग के किधर जाएगा? इधर जाएगा, सही है। अच्छा, तो ये जो आवेशित कण होगा जिसपे पॉजिटिव चार्ज है, वो भाग कैसे जाएगा? आवेशित कणों का जो प्रवाह होता है क्या कहलाता है? आवेशों का प्रवाह कुछ कहलाता है, आवेशों का प्रवाह कुछ कहलाता है, विद्युत धारा कहलाता है। Flow of charge is known as electric current. हाँ, आवेशों का प्रवाह क्या है? विद्युत धारा है। हो गया ऐसा, ठीक है। तो यहां पर जो है सो कि ये जो चार्जेस हैं, ये अगर electric field एग्जिस्ट करता है, सोचो ध्यान से सोचना, अगर ये electric field है तो ये इसके बीच में अगर कोई चार्ज आएगा तो ये चलना शुरू कर देगा, ये रुक नहीं सकता, और चलेगा तो क्या बनेगा? करंट बनेगा। क्या बनेगा? करंट बनेगा। तो अब वापस आओ जरा, इस पे आ जाओ, अगले वाले पन्ने पे आ जाओ, ये देखना, अगर इस electric field, जो electric field ऐसे था, जो electric field इन दोनों एक्सिस के बीच में ऐसे था, उसका आपने घटक तोड़ा था ऐसे, तो electric field आएगा। Electric field अगर ऐसे आएगा तो ये जो पॉजिटिव चार्जेस हैं वो चलना शुरू करेंगे क्या electric field के डायरेक्शन में? तो इस बोर्ड पे एक करंट आ जाएगा क्या? इस बोर्ड के सरफेस पे एक धारा आ जाएगा क्या? अरे हाँ ना बोलो, इस बोर्ड के सरफेस पे करंट आ जाएगा। अगर ये मेटल का बना हुआ है तो मेटल के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, चालक के अंदर क्या होते हैं? फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। आई बात समझ में? इलेक्ट्रॉन याद रखना electric field के ऑपोजिट जाते हैं। अगर अभी से याद रख सको तो रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सारा आसान बात है। अगर इलेक्ट्रॉन की बात करोगे तो इलेक्ट्रॉन तो निगेटिवली चार्ज होता है, अरे हाँ ना बोलो, तो इलेक्ट्रॉन किधर जाएगा सोचो, वो तो इधर जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन हमेशा विद्युत क्षेत्र की दिशा के उल्टा जाता है। क्यों जाता है देख लो, समझ में आ रहा होगा। प्लस वाला खींचेगा, माइनस वाला इस तरह से धक्का देगा, समझ आया। लेकिन जो करंट का डायरेक्शन है, बाई कन्वेंशन ये मान्यता है, जो करंट का डायरेक्शन है वो दिखाया जाता है पॉजिटिव चार्ज के फ्लो का डायरेक्शन। धनावेश जिस दिशा में प्रवाहित होती है, ध्यान सुनो, धनावेश जिस दिशा में प्रवाहित होती है उसी दिशा को धारा की दिशा मानी जाती है। धनावेश जिस दिशा में प्रवाहित होती है उसी, मेरे साथ बोलो एक बार, धनावेश जिस दिशा में प्रवाहित होती है उसी दिशा को धारा की दिशा मानी जाती है। ठीक है, इसको कहते हैं परंपरागत विद्युत धारा की दिशा, direction of conventional current. Convention क्या होगा ये बात समझ में आया? परंपरागत विद्युत धारा की दिशा। ठीक है, सिंपल सिंपल एक सिंपल सा क्वेश्चन आपसे करता हूं। आपसे किसी ने बोला ना कि मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन है, वो ऐसे जा रहा है, बताओ करंट का डायरेक्शन कैसा होगा? इधर।
समझ आया? ठीक है, अगर इलेक्ट्रॉन मतलब निगेटिवली चार्ज पार्टिकल इधर चल रहा होगा, याद रखना वो हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड के किधर जाता है, अपोजिट डायरेक्शन में। तो अगर इलेक्ट ये हम लोगों का क्या बोलते हैं, अगर इलेक्ट्रॉन ऐसे चल के जा रहा है, इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन हम लोगों का कैसे है, इधर है। ये समझ आया? और अगर पॉजिटिव होता तो पॉजिटिव हमेशा किधर जाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में जाता है। पॉजिटिव चार्ज रख दो हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में जाएगा, निगेटिव हमेशा उसके उल्टा जाएगा। तो करंट का डायरेक्शन कौन सा, ये करंट का डायरेक्शन वो जो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है, करंट का डायरेक्शन वो जो पॉजिटिव के फ्लो का डायरेक्शन है, करंट का डायरेक्शन वो जो निगेटिव के फ्लो का ऑपोजिट डायरेक्शन है। नहीं आ रहा समझ में? विद्युत धारा की दिशा वो जो विद्युत क्षेत्र की दिशा है, विद्युत धारा की दिशा वो जो धनावेश के प्रवाह की दिशा है, विद्युत धारा की दिशा वो जो ऋणावेश के प्रवाह के विपरीत दिशा है। नहीं आ रहा समझ में? कोई दिक्कत? तो कोई भी पार्टिकल दे दे तो उस पर थोड़ा सा देख लो कि चार्ज क्या है, अगर पार्टिकल ना दे तो थोड़ा सा इलेक्ट्रिक फील्ड को देख लो, उसके डायरेक्शन क्या है। समझ आया? तो यहाँ पे क्या होगा ना बेसिकली कि अगर इस बोर्ड पे पॉजिटिव पॉजिटिव चार्जेस थे और अगर मैं मान लूं कि इसके कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है वो अगर इन दोनों एक्सिस के बीच में कुछ एंगल बना रहा है तो इसके दो घटक टूटेंगे और इलेक्ट्रिक फील्ड का कुछ हिस्सा इस बोर्ड के प्लेन में आ जाएगा, इस बोर्ड वाले तल में आ जाएगा। और जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड इधर कुछ होगा वैसे ही क्या करेगा, ये पॉजिटिव चार्ज पे फोर्स लगाना शुरू करेगा। और ये इलेक्ट्रिक फील्ड भी पढ़ा हमने, याद करो याद करो, ई बराबर अभी पढ़ के आ रहे हो एफ बटा क्यू नॉट, हाँ या ना? ये सब चार्ज ही तो हैं, ये सब चार्ज ही तो हैं। तो ई बराबर एफ बटा क्यू नॉट, क्यू नॉट उधर भेज दो, Q naught into E, electric field में चार्ज से मल्टीप्लाई करो, उसमें क्या लगेगा, फोर्स। न्यूटन का लॉ कहता है फोर्स लगेगा चीजें चलेंगी। अगर कोई विराम में है और फोर्स लगेगा तो विराम, फोर्स क्या कर सकता है, विराम को गति में ला सकता है। चार्जेस चलना शुरू करेंगे, बनेगा करंट। इस धातु के सतह पर, इस चालक के सतह पर, इस बोर्ड के सरफेस पे हमेशा हमको एक करंट मिलेगा, विद्युत धारा मिलेगी, जो कि ये प्रैक्टिकल होता नहीं है, मिलता नहीं है। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है चालक के केस में, कंडक्टर के केस में, इसके सरफेस से क्या है, परपेंडिकुलर है। इसका थोड़ा सा भी कोई भी घटक ऐसे नहीं है या कोई भी एंगल नहीं है। अगर एंगल होगा तो उसके दो घटक आएंगे ही आएंगे, और आएंगे तो एक घटक प्लेन में जाएगा ही जाएगा, और ये प्लेन में जाएगा तो करंट को बनाएगा ही बनाएगा। तो किसी भी मेटल के सरफेस पे, किसी भी कंडक्टर के सरफेस पे करंट नहीं होते। ये कुछ समझ आया? कोई दिक्कत? ठीक है, तो ऐसे करंट नहीं होता। तो याद रखना, अगर कोई चालक है, देखो ये एक लाइन का था, ठीक है, लेकिन इतना बहस करवा दिया, कोई बात नहीं, लेकिन ये बात ध्यान रखना कि विद्युत क्षेत्र रेखा किसी धात्विक वस्तु, या यहाँ पे चालक भी लिख सकते हो बेसिकली आप, ठीक है, के सतह से लंबवत होता है। जैसे मान लो ये लोहे का बना होता, क्या बना होता? लोहे का, और इससे मैं क्या करूं, बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज डाल दूं, ऐसे छींट दूं, और पॉजिटिव चार्ज पूरे इस गोले के सतह पे फैल जाए। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि बताओ इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन कैसे है, तो आप नहीं कह सकते कि इसे ऐसे होगा, ऐसे होगा। इसके छोटे वाले एरिया को देखो और इसे परपेंडिकुलर लाइन ऐसे ड्रॉ करो, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ऐसा होगा। यहाँ पे कैसा होगा? ऐसे होगा। यहाँ पे कैसा होगा? ऐसे होगा। यहाँ पे इधर ऐसे होगा, नीचे ऐसे होगा। सरफेस से परपेंडिकुलर, सतह से लंबवत। ये बात समझ आ रही है? तो आपको होगा सर ये तो बदल रहा है। हाँ यहाँ तो बिल्कुल बदलेगा, क्यों नहीं, ये कर्व सरफेस ही तो मुड़ रहा है, ये सतह ही मुड़ा हुआ है। ये बात आपको समझ में आ रही है, ठीक है। अगर हम लोगों का अगर सरफेस ऐसा है, ये प्लेन सीट है, इस पे पूरा चार्ज है, और ये मान लो कंडक्टर का बना हुआ है, चालक का बना हुआ है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन कैसे होंगे? हर पॉइंट पे ऐसे परपेंडिकुलर, इसके सेम रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, सेम रहेंगे। ये बात समझ आए, ठीक है। एक यही चीज आपके पास अगर एनसीईआरटी की फिजिक्स होगी तो उसमें एक क्वेश्चन दिया हुआ है, जरूर मैं चाहूँगा कि आप जाके बुक खोलें और इस क्वेश्चन को सॉल्व करें आप लोग। एग्जैक्टली ये लाइन ही एक क्वेश्चन सॉल्व करवाएगा, ठीक है। जैसे मान लेना मैंने यहाँ पे एक आपको बॉडी दे दी ऐसे, और मैंने बोला ये चालक का बना हुआ है, किसका बना हुआ है? ये चालक है, और इस पे कौन से चार्ज है? इसके पूरे सरफेस पे जो है उसकी पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज है ऐसे। और मैंने आपको कहा कि चलो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आप दिखाओ, विद्युत क्षेत्र रेखा दिखाओ, तो बहुत बारीकी आपको बारीकी से बनाने पड़ेंगे। आपको ऐसे बनाने हैं यहाँ पे कि ऐसा लगे कि जो आप यहाँ लाइन ड्रॉ कर रहे हो ना भाई साहब, ये इसके सरफेस से क्या होना चाहिए, ये 90 डिग्री पे होने चाहिए। ये बात समझ आया, ठीक है। आप ये देखो यहाँ बनाओगे तो ऐसे बनाओगे, यहाँ बनाओगे तो ऐसे बनाओगे, सही बात समझ में, यहाँ बनाओगे तो ऐसे बनाओगे। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा एक चीज, आया क्या? बोलो बोलो। हाँ अभी आया ना दिमाग में, ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर जाएंगे? नहीं करेंगे। ये दोनों जब एक दूसरे के पास में आएंगे तो जैसे दो पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे को रिपेल करती हैं, वैसे दो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस भी एक दूसरे को रिपेल करेंगी, विकर्षित करेंगी, वो बेंड कर जाएंगी। ये समझ आया? आमने सामने गाड़ी आ रही है, इसका मतलब लड़ ही जाएगी, कोई जरूरी है? सवाल तो ठीक आया था, बट सोचो सोचो, हमारा सामने कहा है, हम तो उड़ाइए तरह के थोड़े में का है। तो ये मत समझ लेना कि ये लाइन से आ रहे, ये लाइन से आ रहे, दोनों कट जाएंगे। विद्युत क्षेत्र रेखाएं कभी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती हैं, ठीक है। अभी ये, ये अभी तो टॉपिक आया भी नहीं वैसे, लेकिन ये कटेगा नहीं, ध्यान रखना। एक दूसरे को रिपेल करेंगी, ठीक है, और ये क्या करेगा, इसको भी इधर बेंड करेगा, ये इसको इधर इफेक्ट डालेगा, और ये ऐसे बेंड करके ऐसे निकल जाएंगे।
क्लियर हो गया? चलो तो बना लोगे आप। और कभी अगर डायग्राम में पहले ही बना के दे रहा है तो इस बात का ध्यान रखना कि हर पॉइंट को ठीक से ऑब्जर्व करना कि उस पॉइंट पे वो 90 डिग्री बना रहा है कि नहीं बना रहा है, वहाँ पे 90 बनने लायक है कि नहीं, वो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है एग्जैक्टली। ये बात समझ आ रही है आपको? इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, चौथे प्रॉपर्टीज पे आ जाओ थोड़ा सा जल्दी से। विद्युत बल रेखाएं कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती हैं, क्योंकि ऐसा होने पर एक ही बिंदु की दो दिशा हो जाएगी, जो कभी संभव नहीं है। सही बात है। अब देखो, जैसे मान लो कि मैंने एक Electric field lines ये बनाया, ठीक है, समझना बात, और एक लाइंस में ये बना रहा हूं। अब परिभाषा याद करो, परिभाषा ये कहता था, डेफिनेशन ये था Electric field lines का कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं विद्युत क्षेत्र में वो काल्पनिक वक्र होती हैं जिसके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु के विद्युत क्षेत्र की दिशा को बताता है। अगर मैं जहां पे ये दोनों कट कर रहे हैं, दोनों एक दूसरे को काट रहे हैं, अगर मैं अपनी मर्जी से क्या करूं, इस पे एक tangent खींचूं, तो इस लाइन के अनुसार मेरे को tangent ये मिलेगा, सोचो है या ना। और जो एक लाइन ये वाला है इसके अनुसार tangent ये मिलेगा, एक ही पॉइंट का दो डायरेक्शन हो गया। आई बात समझ में? इसका मतलब ये है, मैं ये कहना चाहता हूं ना, अगर मैं यहाँ पे परीक्षण आवेश रखूंगा ना तो उस पर फोर्स जो है सो कि दोनों डायरेक्शन में लगेगा, जो कि कभी पॉसिबल नहीं है। आई बात समझ में? इसलिए ये गड़बड़ हो जाएगा। तो हमने जो एजम्पशन किया ना, मैंने बोला था पहले भी कि Electric field lines काल्पनिक है, ये कॉन्सेप्ट बनाया गया है इलेक्ट्रिक फील्ड को महसूस करने के लिए, समझने के लिए, और बहुत हद तक हमें हेल्प करता है, इसलिए अभी तक मान्य है और इसको हम पढ़ते हैं। आई बात समझ में? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। समान लंबाई के विद्युत बल रेखाएं समान दूरी पर समानांतर रूप में हो तो वह एक समान विद्युत क्षेत्र को दर्शाती हैं। ये बहुत ज़्यादा यूज में आएगा और बड़े काम का चीज़ है, सो ध्यान रखना। क्या बोला मैंने? अगर कभी भी ऐसा मिले समान लंबाई का, मतलब जितना लेंथ इस लाइन का है उतना ही लेंथ इसका भी है, उतना ही लेंथ इसका भी है, बराबर लंबाई का ये Electric field line दिखा रहा हूँ। अच्छा एक और चीज़ गौर करना, ये सब एक दूसरे के पैरेलल दिख रहे हैं, समांतर। सर थोड़ा सा ही टेढ़ा दिख रहा है, इन सब पे मत जाओ, ठीक है, हाँ हाथ से बनाने में होता है थोड़ा बहुत। तो ये सब एक दूसरे के पैरेलल है, बराबर लंबाई के हैं और सब एक दूसरे से बराबर दूरी पर हैं, ये डिस्टेंस भी बराबर है। सर यहाँ ढेर फाका दिखता, ये सब मत बोलना प्लीज, मत बोलना, ठीक है, इतना भी नहीं हो पाएगा। समझ में आ रहा है आपको? तो ये जो चीज है ना, ये जो आपका क्षेत्र है, ये जो आपका स्पेस है, ये कहलाएगा एक समान विद्युत क्षेत्र। ये अच्छा एक बात और है, आपसे मैं अभी गुजारिश करूंगा कि आप जरा इस चीज़ को सोचें। मैं हमेशा जब ये कुछ भी पढ़ा रहा हूँ ना तो मेरे को बड़ा इस बात का डर रहता है कि बच्चे हमेशा इसको टू डी की तरह मत सोचें। देखो कई बार जब बोर्ड पे पढ़ाया जाता है ना तो बच्चे इसको ऐसे ही सोच रहे होते हैं, उनको लग रहा होता है कि देखो ये पन्ना है और शंभू सर ने बस लाइन खींच दिया तो electric field line से स्पेस पे चल रहा है। नहीं नहीं नहीं, ये कहानी क्या पता है, समझो बात। ये जैसे दीवार यहाँ से यहाँ तक इमेजिन करो, ये पूरा इसका इस सामने वाला जो दीवार है, ठीक है, इस पर क्या करो, बराबर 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 दूरी पे छोटे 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 कील लगा दो, और उधर भी कील लगा दो, और इधर से धागा खींच के उस वाले कील में बांध दो, एकदम पैरेलल बराबर दूरी पे, और इस पूरे रूम को भर दो और इमेजिन करो। पतंग उड़ाने वाला देखो लटाई, हाँ कितने लोगों ने देखा? हाथ उठाओ, समझ आया? तो उसके दोनों तरफ ऐसे सर्कुलर डिस्क होते हैं, नहीं होते हैं? इधर से तार इधर जा रहा होता है, अरे हाँ ना बोलो, तो वो पूरा जो तार है ना वो पूरा लाइन, वो क्या है, electric field line से। मैं उसकी बात कर रहा हूँ। आप सिर्फ प्लेन में मत देखो, सिर्फ बोर्ड में मत देखो इसको। और अगर वैसे ही इमेजिन कर सकते हो कि अगर कुंभकर्ण अगर अगर पतंग उड़ा रहा होता तो उसका लटाई कितना बड़ा होता, ठीक है। तो इमेजिन करो कि आप कैसे बनाओगे, कैसे सोचोगे। तो इस कमरे के अंदर वैसे धागा खींच खींच के भर भर के देखो कैसे दिख रहा है, अपने आसपास देखो, electric field line इधर से ऐसे जा रहा है। मैं पूरे स्पेस की बात कर रहा हूँ, समझ में आ रही बात? प्लेन की बात नहीं कर रहा, प्लेन की बात नहीं कर रहा, मैं स्पेस जगह में बात कर रहा हूँ। समझ आ रही बात? कितने लोगों का हाथ उठाओ, सच में आ रहा है? तो ये अगर ऐसा कहीं विद्युत क्षेत्र रेखा आपको दिख जाए, अगर कहीं भी ऐसा इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स या electric field lines दिख रहे हैं, इसका क्या मतलब है? वो यूनिफॉर्म electric field है। क्या बोलो? यूनिफॉर्म electric field, ठीक है। अब यहाँ पे एक छोटा सवाल करता हूँ, ध्यान सुनना। अगर ये पॉइंट मैंने लिया एक्स, क्या लिया, और ये पॉइंट लिया वाई, और वहां जो electric field है मैंने लिखा ई एक्स, और यहाँ जो electric field है यहाँ लिखा मैंने ई वाई, तो दोनों में क्या रिलेशन होगा? ये दोनों बराबर होंगे, ठीक है। चलो थोड़ी सी मैथमेटिक्स करने हैं ना, समझना भी तो है। ई बराबर फॉर्मूला क्या पढ़े थे, इसके डेफिनेशन क्या थे? एक इसको करो, फोर्स electric field के बराबर हो जाता है। मैंने बोला था यहीं से डेफिनेशन निकालने के लिए। Electric field का कॉन्सेप्ट ये कहता है किसी पॉइंट पर एक कूलम चार्ज रखो, जितना फोर्स लगता है, electric force लगता है, वही फोर्स का वैल्यू उस पॉइंट का electric field intensity कहलाता है। हाँ या ना? आओ कसम और सच बताओ, हाँ या ना? तो यहाँ पे जो है सो कि एक कूलम चार्ज रखो, कहाँ पे? यहाँ पे, और यहाँ पे एक कूलम चार्ज रखो, तो दोनों जगह लगने वाले स्थिर विद्युत बल का परिमाण बराबर है। कहने का ये मतलब है, समझो बात सही से। अगर मैं ये कह रहा हूं कि इस पॉइंट पे electric field intensity और इस पॉइंट पे electric field intensity दोनों जगह सेम है, तो इसका मतलब ये मैं कह रहा हूं कि यहाँ पे एक कूलम चार्ज रखने पे जो स्थिर विद्युत बल उस पर लगेगा और यहाँ एक कूलम चार्ज रखूंगा उस पर जो ELECTROSTATICS FORCE लगेगा, दोनों क्या होंगे? बराबर होंगे।
आया समझ? तो मैं आपसे कहूँ कि यहाँ मैंने रखा पाँच कूलम चार्ज और यहाँ रखा पाँच कूलम चार्ज, दोनों में फोर्स सेम लगेंगे अलग अलग ये समझ आया? कोई दिक्कत? तो अब जो है सो कि वैल्यू वाला तो खूब आपको समझ में आता है। अगर मैं यहाँ रख दूँ क्यू नॉट चार्ज, यहाँ रख दूँ Q naught charge, force same लगेगा अलग अलग हाँ, ये समझ आया? कोई दिक्कत? तो मेरे कहने का ये मतलब है कि अगर मेरे पास एक पॉइंट चार्ज हो तो इस स्पेस में मैं कहीं भी रख दूं उस पर लगने वाला फोर्स सेम होगा कि अलग अलग? सेम होगा ना? कोई दिक्कत? ये है यूनिफॉर्म Electric Field का मतलब। समझ आया? आगे बढ़े। हाँ, ये नहीं करना, कभी ऐसा नहीं सोचना कि यहाँ पे सर रखेंगे ना तो इस पे फोर्स लगेगा हम लोगों का क्या ज़्यादा, यहाँ आएगा तो फोर्स हो जाएगा कम, यहाँ आ जाएगा तो फोर्स हो जाएगा कम, ऐसे नहीं सोचना। ये यूनिफॉर्म Electric Field नहीं होगा। अगर फोर्सेज अलग अलग हो रहे हैं तो यूनिफॉर्म Electric Field नहीं है। तो अभी आप क्या सीख रहे हो? अभी आप सीख रहे हो यूनिफॉर्म Electric Field दिखाने का तरीका। तो जब भी ऐसे लाइन आपको दिख जाए, इसका मतलब है कि वो एक समान विद्युत क्षेत्र है और हर पॉइंट की जो Electric Field इंटेंसिटी है वो क्या है, सेम है। ठीक है, उस स्पेस में किसी भी पॉइंट पे यूनिटरी चार्ज रखो, एक कूलम चार्ज रखो, ठीक है, उस पर लगने वाला जो विद्युत, स्थिर विद्युत बल होगा वो क्या होगा, सेम होगा, एक ही होगा, वो नहीं बदलेगा। आगे बढ़े क्या? कोई दिक्कत है तो पूछिए। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। छठा पढ़ना, असमांतर क्या बोलो, विद्युत बल रेखाएं असमान विद्युत क्षेत्र को दर्शाता है। सिंपल है। इसमें क्या है कि अगर मान लो Electric Field लाइन से ऐसे बना दिए गए, ये देखो, ये असमांतर है कि नहीं है, बोलिए ना भैया। तो यहाँ पे ये जो Electric Field बताएंगे ना, ये नॉन यूनिफॉर्म Electric Field को रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे अगर मैं ले लूँ एक पॉइंट और ये पॉइंट बोल रहा हूँ एक्स, और यहाँ पे मैंने एक पॉइंट ले लिया, ये पॉइंट रहा वाई, और मैं पूछूं कि जो है सो कि ई एक्स और ई वाई में क्या रिलेशन है, तो ये तो नहीं बता सकते कि कौन ज़्यादा है कौन कम है अभी फिलहाल, लेकिन याद रखो इतना बता सकते हैं। आई बात समझ में? ये दोनों बराबर नहीं है। क्लियर, समझ आया? ठीक, चलिए, तो असमांतर होगा तो इसका ये मतलब है। आगे देखो, विद्युत क्षेत्र रेखाओं की विरलता, विरल मतलब दूर दूर होना, विरलता मतलब हाँ, विरल सघन टेंथ में पढ़े थे, रेयर डेंसर, हाँ का भीड़ बुझाला, ठीक बा। विद्युत क्षेत्र रेखाओं की विरलता, विद्युत क्षेत्र रेखाओं की विरलता विद्युत क्षेत्र की दुर्बलता को दर्शाती है। मतलब Electric Field Lines जितना ही दूर दूर रहेगा विद्युत क्षेत्र रेखा उतना ही कमजोर। ठीक, समझ आया? Electric Field Lines जितना ही पास पास रहेगा।
Electric field उतना ही ऐंठ के चलेगा, एकदम ताकत स्ट्रांग। समझ आया? तो चलो जल्दी से बताओ सब, ये बताओ, ये बताओ, ये बताओ। इधर देखो लाइंस पास पास में दिख रहे हैं, इधर देखो, अब बताओ ये बराबर तो नहीं थे, लेकिन अब ये पढ़ने के बाद आप ये भी कह सकते हो कि पॉइंट ई पर जो Electric field है वो स्ट्रांग होगा और जो वाई पे है वो, तो यहाँ इंटेंसिटी कम होगा, यहाँ इंटेंसिटी, ये समझ आया? कोई दिक्कत? ठीक है।